Welcome diploma in classes. आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं Polytechnic प्रवेश परीक्षा की तैयारी, जिसका फॉर्म आ चुका है और आपने उम्मीद करते हैं फॉर्म को भर भी दिया होगा, तो तैयारी भी आप स्टार्ट कर दीजिए। ये फिजिक्स का पार्ट वन है, तो हम लोग जानते हैं कि आपके सिलेबस में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ है जिससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फिजिक्स का वीडियो हर रोज आपको मिल जाएगा शाम को छः बजे, ठीक है, शाम को छः बजे, और केमिस्ट्री का मिल जाएगा शाम को सात बजे, और फिर मैथ का मिल जाएगा आपको शाम को आठ बजे, ठीक है। तो ये तीनों सब्जेक्ट का वीडियो जो है छः, सात और आठ बजे जो है पर डे आपको मिलता रहेगा आज से। तो चैनल को subscribe कर लीजिए, और साथ ही जिस PDF से हम पढ़ा रहे हैं आपको वो PDF भी जो है आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर लेंगे। और इसका टेस्ट भी अगर आप पढ़ लिए हैं, वीडियो देख लिए हैं, याद कर लिए हैं, फिर टेस्ट दे करके देखना चाहते हैं कि आपकी तैयारी कितनी हुई है, तो उसका भी एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप क्या कर सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं। या फिर आप diploma online classes 2.0 पर जा करके उसका मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन में आपको पूरा कोर्स ही मिल जाएगा, जहां से अपनी पढ़ाई आप कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगा आपको, PDF नोट्स भी मिल जाएंगे, वीडियो लेक्चर भी मिल जाएंगे आपके सिलेबस के अनुसार, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। इसमें ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में पूछने की संभावना बहुत अधिक रहेगी और ये कंपटीशन में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप इसको कर लेते हैं तो सारे क्वेश्चन आसानी से कर ले जाएंगे। ये सीरीज खत्म हो जाने के बाद हम लोग केवल उन उन क्वेश्चनों को करेंगे जो आपके परीक्षा में पूछे गए हैं, ठीक है। तो पहले पूरी तैयारी कर लेते हैं, फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी हम लोग अच्छे से कवर करेंगे। लेकिन अगर इसको पढ़ लेते हैं तो आपको सारे क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे, और चाहे वो पूछे गए हों चाहे ना पूछे गए हों, तो उसमें से कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा तो आसानी से आप जवाब दे करके आ सकते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन पढ़िए। अगर इसका जवाब आपको पता हो तो आप जो है ऑप्शन में ऑप्शन को जो है कमेंट कर सकते हैं। तो क्वेश्चन है, वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। ऑप्शन ए है उल्टा दर्पण में, ऑप्शन बी है समतल दर्पण में, ऑप्शन सी है अवतल दर्पण में, ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो सही जवाब क्या होगा अब बताइए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, समतल दर्पण में। Option B is the right answer. Okay, next question देखते हैं, question number two. Question number two में पूछा गया है, वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है। वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा, ठीक है, सीधा बनाने वाला प्रतिबिंब होता है। यानी कौन सा प्रतिबिंब ऐसा है जो वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाता है, इसके बारे में पूछ रहा है। ठीक है, तो उसका ऑप्शन दे रखा है। ऑप्शन ए समतल उत्तल अवतल दर्पण, ऑप्शन बी समतल व अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल अवतल दर्पण, ऑप्शन डी समतल व उत्तल दर्पण। इसका सही जवाब क्या होगा? कौन सा ऐसा दर्पण है जो हमेशा ही वास्तविक और सीधा प्रतिबिंब बनाता है? तो क्या होगा? ऑप्शन डी समतल व उत्तल दर्पण। Option D is the right answer. Next question देखते हैं। क्वेश्चन थ्री, वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? ऑप्शन ए उल्टा, ऑप्शन बी सीधा, ऑप्शन सी सीधा और उल्टा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब क्या होगा? वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? हमेशा ही उल्टा होता है। Option A is the right answer. Next question, question number four. Question number four में पूछा गया है वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। वस्तु से छोटा प्रतिबिंब किसमें बनता है, किस दर्पण में बनता है, ये पूछा गया है। ऑप्शन ए है उत्तल दर्पण में, ऑप्शन बी है अवतल दर्पण में, ऑप्शन सी है समतल दर्पण में, ऑप्शन डी है उत्तल और अवतल दर्पण में। इसका सही जवाब क्या होगा? वस्तु का छोटा प्रतिबिंब बनता है उत्तल और अवतल दर्पण दोनों में ही। Option D is the right answer. Okay, next question देखते हैं। Question number five. Question number five में पूछा गया है प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार। ऑप्शन ए आपतन कोण परावर्तन कोण से बड़ा है, ऑप्शन बी आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर है, ऑप्शन सी आपतन कोण परावर्तन कोण से छोटा है, ऑप्शन डी सभी कथन सत्य हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार ऑप्शन बी परावर्तन कोण आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। Option B is the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six. Question number six में पूछा गया है समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा होता है, यानी समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन दिया गया है आभासी और उल्टा, ऑप्शन बी वास्तविक और सीधा, ऑप्शन सी सीधा और आभासी, ऑप्शन डी वास्तविक। जिसका सही जवाब क्या है? समतल दर्पण बना प्रतिबिंब कैसा होता है? सीधा और आभासी। Option C is the right answer. यहाँ पे ऑप्शन सी क्या है? सही है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा गया है आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है, कौन नियंत्रित करता है? तो ऑप्शन ए दे रखा है परितारिका, ऑप्शन बी पुतली, ऑप्शन सी लेंस और ऑप्शन डी जो है पक्ष्माभिक पेशियाँ, ठीक है, मांसपेशियाँ जो हैं वो करती हैं। तो ऑप्शन क्वेश्चन क्या पूछा गया? आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है? तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है परितारिका। Option A is the right answer. Next question देखते हैं, question number eight. Question number eight में पूछा गया है, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का गोल दिखता है, ठीक है, कैसा दिखता है? जब सूर्य का गोला दिखाई देता है वो कैसा दिखता है? क्वेश्चन में ये पूछा गया है, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का गोला कैसा दिखता है? तो ऑप्शन ए है गोलाकार, ऑप्शन बी है घनाकार, ऑप्शन सी है अंडाकार, ऑप्शन डी है चपटा। तो कैसा दिखता है? तो ये चपटा दिखता है। Option D is the right answer. Question number nine देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा गया है, यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा आकार में वस्तु के बराबर है तो दर्पण है, यानी दर्पण कौन सा है? ऑप्शन ए अवतल दर्पण, ऑप्शन बी उत्तल दर्पण, ऑप्शन सी समतल दर्पण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा है और आकार में वस्तु के बराबर है तो कौन सा होगा? तब वो समतल दर्पण होगा। Option C is the right answer. Last question, question number ten, समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? वास्तविक, ऑप्शन बी काल्पनिक, ऑप्शन सी उल्टा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या है? काल्पनिक। Option B is the right answer. ठीक है, तो आज के वीडियो में आपने देखा कुल दस प्रश्नों को। इन दस प्रश्नों को अच्छे से याद कर लीजिए, वीडियो को दोबारा देखिए और इसका PDF जो है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर diploma online classes 2.0 वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां से आप PDF एक ही बार में सारा PDF पा जाएंगे, तो उसको डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, वहां पे आपको टेस्ट सीरीज में मिल जाएगा, पूरा कोर्स भी मिल जाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में लोग देखेंगे इसके आगे का पार्ट। Okay, thank you.